Dear students, Assalamu alaikum. Class third, subject Urdu, topic Habba Khatoon. तो बच्चों, हमने जो ये टॉपिक कल ख़त्म किया Habba Khatoon, मुझे उम्मीद है आप सब बच्चों को अच्छी तरह से ये याद होगा। इसमें जो भी हमने पढ़ा है Habba Khatoon के बारे में कि Habba Khatoon का नाम क्या था, वो कहाँ रहती थी, उनके बाप का नाम क्या था, तो और वो क्या करती थी, उनकी शादी कब हुई, किससे हुई, तो सब कुछ हमने पढ़ा। ससुराल में उसके साथ कैसा बर्ताव हुआ हुआ करता था, तो ये सब हमने कल पढ़ा है। इसके लाइफ के बारे में, Habba Khatoon की जो ज़िंदगी थी उसके बारे में हमने सब कुछ पढ़ा है। तो आज इसके सवालात करने हैं हमें। मुझे उम्मीद है आप सब बच्चों को इसके सवालों का जो आंसर है वो आपको मालूम होगा। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सवाल नंबर एक, Habba Khatoon का असली नाम क्या था? तो इसका जवाब है Habba Khatoon का असली नाम जून था। क्या था बेटा? जून। हमारा सवाल नंबर दो है, Habba Khatoon कहाँ पैदा हुई? Habba Khatoon कहाँ पैदा हुई? तो इसका जवाब है Habba Khatoon Chandhar Pampore में पैदा हुई। कहाँ पैदा हुई बेटा? चंदहार पामपोर में। इसका सवाल नंबर थर्ड है, Habba Khatoon के बाप का नाम क्या था? इसका जवाब है Habba Khatoon के बाप का नाम अब्दी राथर था। क्या था? अब्दी राथर। तो सवाल नंबर हमारा चौथा सवाल है, जून को Habba Khatoon का नाम किसने दिया? तो इसका जवाब है जून को Habba Khatoon का नाम पामपोर के एक सूफ़ी बुज़ुर्ग ख्वाजा मसूद रहमतुल्लाह अलैह ने दिया। किसने दिया? ख्वाजा मसूद रहमतुल्लाह अलैह ने। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है पांचवा, Habba Khatoon Kashmir की मलका कैसे बनी? तो इसका जवाब है Habba Khatoon ने यूसुफ शाह चक के साथ निकाह किया और वो कश्मीर की मलका बनी, क्योंकि जो यूसुफ शाह चक थे वो उस दौर के बादशाह थे, वो उस दौर के बादशाह थे। तो जब उन्होंने Habba Khatoon से निकाह किया तो वो कश्मीर की मलका बनी।
हमारा चौथा क्वेश्चन इसका है, अलिफ के हर जुमले का दूसरा हिस्सा बे में तलाश करके जुमले मुकम्मल कीजिए। हमें क्या करना है? जो अलिफ में जुमले दिए गए हैं अलिफ वाले हिस्से में, उनको बे वाले हिस्से में जो जुमले दिए गए हैं उनके साथ जोड़ना है, एक जुमला मुकम्मल करना है। क्या करना है? इनको जोड़ के एक जुमला मुकम्मल करना है। जैसे अब्दी राथर एक मामूली किसान था। क्या था? अब्दी राथर क्या था? एक मामूली किसान। जून अपने सास ससुर की बहुत इज्जत करती थी। जून जो थी वो अपने सास ससुर की बहुत ज़्यादा क्या करती थी? इज्जत करती थी। दुख की इस हालत में वो दर्द भरे शेर कहती थी। दुख की हालत में भी वो दर्द भरे शेर कहती थी। कौन? जून। Habba hatoon की आवाज़ बहुत मीठी थी। Habba hatoon की आवाज़ क्या थी? मीठी आवाज़ थी। Habba hatoon कश्मीर की मलका बनी। क्या बनी? कश्मीर की मलका बनी। तो ये जो हमारे जुमले थे ये मुकम्मल हो गए। अब हमारा अगला सवाल है, खाली जगहों को दिए गए अल्फाज से पुर कीजिए। नीचे ये जो खाली जगहें दी गई हैं इनको ये जो ऊपर अल्फाज दिए गए हैं इनसे इनको भर के जुमले मुकम्मल करने हैं यहाँ पर भी, ठीक है। तो पहला जो हमारा है इसका पार्ट, दिल का बोझ हल्का करने के लिए जून अपने दर्द भरे डैश डैश गाती थी। क्या गाती थी? इशार। जो उसका दिल का बोझ होता था, जब कभी उसे क्या होता था, गम होता था, परेशानी होता था, होती थी, तो उस टाइम वो उसको दूर करने के लिए इशार गाती थी। क्या गाती थी? इशार। अल्लाह ताला ने Habba hatoon को डैश डैश आवाज़ अता की थी। अल्लाह ताला ने जून को मीठी आवाज़ अता की थी। कैसी आवाज़? मीठी। Habba hatoon कश्मीर की डैश डैश बनी। Habba hatoon क्या बनी? कश्मीर की मलका बनी। क्या बनी? मलका।
Habba hatoon को पढ़ने का बहुत डैश डैश था। Habba hatoon को पढ़ने का बहुत शौक़ था। क्या था? शौक़। तो इस तरह से ये जो ऊपर दिए गए थे जुमले, ये इन खाली जगहों में भर के ये जुमले हमारे पूरे हो गए। अब हमारा लास्ट सवाल है, मुज़क्कर और मोनस अलग अलग करके लिखिए। ये नीचे मुज़क्कर और मोनस दोनों दिए गए हैं, दोनों मुज़क्कर और मोनस दिए गए हैं। आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक पर एक साइड मुज़क्कर लिखना है और दूसरे साइड मोनस लिखने हैं। तो इन पहले हम पढ़ेंगे ये गट्ठे, बाप, औरत, लड़की, बेटी, सुसर, शोहर, शहज़ादा। तो अब हमें इनको क्या करना है, मुज़क्कर अलग करने हैं और मोनस अलग करने हैं। पहले हम मुज़क्कर लिखेंगे, बाप, सुसर, शोहर, शहज़ादा। ये आगे मुज़क्कर, ये क्या है? मुज़क्कर। अब हमें मोनस लिखने हैं। इसमें पहला है औरत, लड़की, बेटी, ये हो गए मोनस। तो हाँ बेटा, हमारा जो ये टॉपिक था आज यहाँ पे ख़त्म होता है। मुझे उम्मीद है आप सब बच्चों को ये सवालात अच्छी तरह से समझ आए होंगे और मुझे उम्मीद है आप लोग अपनी नोटबुक मेंटेन साथ साथ में करते होंगे और ये जो सवाल हैं ये आपको ज़ुबानी भी याद करने हैं और अपनी कॉपी पे भी मेंटेन करके रखने हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारा ये जो टॉपिक है यहीं पे ख़त्म होता है। तो आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।